दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, कल हमने पढ़ लिया था सिंधु सभ्यता की स्थिति कहाँ से कहाँ तक थी। तो उसका उत्तरी सिरा जो था मांडा, जो जम्मू कश्मीर में है, चिनाब नदी के किनारे पर, तथा दक्षिणी कहाँ है, दैमाबाद महाराष्ट्र में, जो प्रवरा नदी के किनारे पर स्थित है। तथा सबसे पूर्वी हिस्सा कौन सा है सिंधु नदी सभ्यता का? आलमगीरपुर, जो उत्तर प्रदेश में मेरठ के आसपास है, हिंडन नदी के किनारे पर। तथा यह पाकिस्तान में दास नदी के किनारे पर सुतकांगे डोर, ये सबसे पश्चिमी भाग है सिंधु घाटी सभ्यता का। तो दोस्तों, ये हमने पढ़ लिया था कल। अब हम चलते हैं उसके जो प्रमुख स्थल हैं उनकी खोज तथा वहाँ से क्या-क्या प्रमुख चीज़ें मिली हैं, जो एक नंबर में क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है, जिसमें हम बहुत ही कंफ्यूज रहते हैं। तो हम मेमोरी टेक्निक से पढ़ते चलेंगे। आप हमारे चैनल पर पूरी वीडियो के साथ बने रहना तथा अगर वीडियो अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करना ज़रूर और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो हमारा पहला स्थान है हड़प्पा, जिसकी खोज 1921 में हुई थी। यानी कि जो सिंधु सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पहला स्थल खोजा गया है वह हड़प्पा ही था। 1921 में इसकी खोज दयाराम साहनी ने की थी। यह रावी नदी के तट पर पाकिस्तान के माउंट गोमरी जिले जो है वहाँ पर स्थित है। तो ये आपने पहले भी पढ़ा होगा एक दो बार। तो इसकी खोज किसने की थी हड़प्पा की? दयाराम साहनी ने की थी, जो कहाँ पर स्थित है? पाकिस्तान के माउंट गोमरी जिले में रावी नदी के तट पर। तो दोस्तों, अब यहाँ से हम चीज़ें पढ़ लेते हैं क्या क्या वस्तुएं मिली हैं। तो यहाँ से हमें कुम्हार का चाक भी प्राप्त हुआ है जब खुदाई के दौरान, तथा अन्नागार यानी कि अन्न का जो भंडार है वह भी प्राप्त हुआ है, तथा श्रमिक आवास यह भी प्राप्त हुआ है, और मातृदेवी की मूर्ति भी प्राप्त हुई है, और लकड़ी की जो ओखली बनी हुई होती है उस वह भी वहाँ से प्राप्त हुई है, तथा लकड़ी का ताबूत जिसमें इंसानों को दफन किया जाता है, तथा आर एस थर्टी सेवन का कब्रिस्तान जहाँ पर कब्रिस्तान में जहाँ पर मुर्दों को दफन किया जाता है, तथा हाथी का कपाल वहाँ से मिला है और स्वास्तिक चिन्ह। तो दोस्तों, ये इतनी चीज़ें हैं, मोस्ट मोस्ट चीज़ें हमने इसमें इंक्लूड की हैं पीडीएफ में। तो आप ध्यान से देखेंगे, कुम्हार का चाक, अन्नागार, अन्नागार जो है मोहनजोदड़ो से मिला और यहाँ से ही मिला है, श्रमिक आवास, मातृ देवी की मूर्ति, लकड़ी की ओखली, लकड़ी का ताबूत और आर एस थर्टी सेवन कब्रिस्तान। कभी कभी ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, यूपीएससी में पूछा गया था एक बार कि आर एस थर्टी सेवन कब्रिस्तान सिंधु घाटी सभ्यता के कौन से स्थान से प्राप्त हुआ है। हाथी का कपाल और शेर, तो शेर जो है वो ये जानवर के बारे में तो जानते ही नहीं थे।
अब दूसरा स्थान आता है इसका मोहनजोदारो, मोहनजोदड़ो, जिसकी खोज 1921 में हुई थी। तो इसकी खोज किसने की थी? राखल दास बनर्जी ने की थी। यह भी कहाँ पर स्थित है? पाकिस्तान के लरकाना जिले में स्थित है मोहनजोदारो। तो यह सिंधु नदी के तट पर है। तो यह सभ्यता भी सिंधु नदी के तट पर स्थित थी, इसलिए इसका नाम भी क्या पड़ा? सिंधु घाटी सभ्यता पड़ा। तो दोस्तों इसमें यह सिंधु घाटी सभ्यता सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा शहर था। कौन सा? मोहनजोदारो, मोहनजोदड़ो। तो यह इसको यह मृतकों का एक बहुत बड़ा टीला मिला, तो इसलिए मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला भी कहा जाता है। तो दोस्तों अब हम यहाँ से जो वस्तुएं मिली हैं उनको ट्रिक से पढ़ेंगे, आप ध्यान से देखते रहिए, आपको यहीं पर याद हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से सबसे पहले हमें प्राप्त हुआ है पुरोहित आवास, यानी कि पुरोहित होते हैं पंडित, हमारे फैमिली पंडित, उनका आवास प्राप्त हुआ है। अब भाई जब पंडित हैं तो उनको नहाने के लिए जल भी चाहिए, तो जल कहाँ से आएगा? कुएं से नहाएंगे। और पानी पीने के लिए कुआं, सॉरी, और विशाल स्नानागार, यानी कि उनको नहाने के लिए स्नानागार भी चाहिए। और फिर उसके बाद खाना खाने के लिए अन्न भी चाहिए, तो अन्नागार भी यहाँ से प्राप्त हुआ। अन्नागार जो वहाँ से ही प्राप्त हुआ हड़प्पा सभ्यता से, और यहाँ से भी। उसके बाद नहाने के बाद वो क्या करेंगे? कपड़े भी पहनेंगे, तो सूती वस्त्र भी यहाँ से प्राप्त हुए। फिर उसके बाद उन्हें मूर्ति भी चाहिए पंडित की पूजा कर, पंडित जी को पूजा करने के लिए पशुपति शिव की। और कांसे की जो नर्तकी की मूर्ति है यहाँ, यह भी यहीं से प्राप्त हुई है मोहनजोदड़ो से। तो दोस्तों ये क्वेश्चन तो बहुत ही बार पूछा गया है कि नर्तकी की मूर्ति, कांसे की नर्तकी की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है, तथा तांबे का ढेर भी यहीं से प्राप्त हुआ है। और चौड़ी सड़क, तो चौड़ी सड़कें तो ज़्यादातर दोस्तों यहाँ पर सभी बनी हुई थी, क्योंकि ये सिंधु घाटी सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। तो हमने क्या क्या देखा यहाँ से? पुरोहित आवास पंडित के लिए, और घर में कुआं पानी पीने के लिए, नहाने के लिए स्नानागार, अन्नागार खाने के लिए, फिर कपड़े, फिर सड़क, और एक सभागार तो चाहिए। जब सभा होगी तो भाई पंडित होगा तो सभा तो सभाएं तो चलेंगी, सभागार भी यहीं से प्राप्त हुआ है जहाँ पर सभाएं चलती थी। तो दोस्तों दो स्थान हमने देख लिए, अब हम आगे चलते हैं। उसके बाद आता है हमारा चन्हुदड़ो। तो मोहनजोदड़ो का अन्नागार सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा भवन या इमारत है। तो आपसे पूछ लिया जाए कि सिंधु सभ्यता की सबसे बड़े भवन कौन सा है, तो मोहनजोदड़ो में जो अन्नागार मिला है जहाँ पर अन्न का भंडार था वह सबसे बड़ा है। उसके बाद आता है चन्हुदड़ो। तो इसकी खोज जो है 1931 ईस्वी में गोपाल मजमूदार ने की थी। तो ये एक एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है, हमने सारे नोट्स ऐसा समझ लो बिल्कुल एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से देखते रहेंगे और नोट्स बनाते चलेंगे। तो इसकी खोज कब हुई? तो 1931 में गोपाल मजूमदार ने की थी। तथा यह भी कहाँ पर स्थित है? यह भी पाकिस्तान में सिंधु नदी के तट पर स्थित है। तो यही एकमात्र शहर है जो दुर्ग रहित है।
यह एक औद्योगिक शहर है। दुर्ग मतलब ऐसे ये जो घर बनाते थे अपने, तो उसको चारों तरफ से ऐसा दीवार सी बना लेते ताकि हमला हो तो सब सेफ रहें, तो बीच बीच में ऐसा घर बना लेते थे। तथा इनके जो घर थे वो पीछे की तरफ खुलते थे, सड़क की तरफ ना खुलकर पीछे की तरफ खुलते थे। यह भी बात पूछ ली जाती है। तो दोस्तों यहाँ से ज़्यादातर जो मेकअप का सामान होता है वो यहीं से प्राप्त हुआ है। जैसे मेकअप की सामग्री लिपस्टिक, सीसा, मनका, गुड़िया, सुई, अलंकृत ईंट तथा बिल्ली का पीछा करता हुआ कुत्ता, यानी कि ये भी स्थान ईंट पर बने हुए प्राप्त हुए हैं निशान। कहाँ से? चन्हुदड़ो से। तो देखने से ये पता चला नाम जैसे किसी औरत का है ना चन्हुदड़ो, तो ये मेकअप का सब, औरत भी कौन, मेकअप कौन करती है? औरत। तो जिसकी खोज किसने कराई थी? गोपाल मजूमदार ने 1931 में कराई थी। अब अगला स्थान देखते हैं हम, रोपड़। रोपड़ कहाँ पर स्थित है? इसकी खोज यज्ञदत्त, इसकी खुदाई जो है यज्ञदत्त शर्मा ने उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में की थी। यह कहाँ पर स्थित है? यह भारत के पंजाब राज्य के सतलज, सतलज नदी के किनारे पर स्थित है। सतलज नदी के किनारे पर स्थित है रोपड़। तो यह पर क्या है, यह कहाँ है? यहाँ मानव के साथ साथ उसके पालतू जानवरों का भी सब मिला है। जैसे कुत्ता भी हो सकता है, तो हो सकता है कि वह अपने मालिक से बहुत प्यार करता हो या कुत-, तो उसके साथ उसी को दफना दिया गया। नोट्स, तो ये मेन बात यहाँ से क्या रखनी है, ऐसा ही सब नवपाषाण काल में जम्मू, जम्मू कश्मीर के बुर्ज होम में मिला था, यानी कि इंसान के साथ पालतू जानवरों का कंकाल। तो यहाँ से तो बस ये दो चीज़ ही मिली है, इंपॉर्टेंट नहीं है ज़्यादा, तो आप फिर भी याद करते चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है इसमें बनावली। कौन सा स्थान है? बनावली। इसकी खोज, इसकी खुदाई रविंद्र सिंह ने की। यह हरियाणा में स्थित है। इसके समीप रंगोई नदी है। यहाँ जल निकासी की व्यवस्था नहीं थी, जिस कारण घरों में सोख्ता मिलता था, यानी कि गड्ढा सा बना लेते थे लोग, उसमें पानी भर देते थे ऐसे। यहाँ की सड़कें टेढ़ी मेढ़ी थीं। तो यह एक अकेला स्थान है, नाम, जबकि नाम क्या बनावली, सब कुछ बना हुआ अच्छे से होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर कुछ भी ठीक से बना हुआ नहीं था। तो यह कहाँ पर स्थित है बनावली? हरियाणा में। अगला स्थान आता है कालीबंगा। तो कालीबंगा इसका अर्थ होता है काली मिट्टी की चूड़ी। कालीबंगा का अर्थ होता है काली मिट्टी की चूड़ी। तो काली मिट्टी कालीबंगा, यानी कि एक सा राइमिंग हो रही तो इसको याद करने में भी आसानी होगी। तो यहाँ से क्या क्या मिला है? यहाँ से अलंकृत ईंट मिली है, यानी कि सजाई हुई। जैसे लोग पोट्री बनाते हैं ना, घड़े वगैरह सुराही, तो उन पर सजाते हैं ऐसे करके फूल फुलवारी बनाते हैं, तो वह भी यहाँ से मिली है। तथा चूड़ी यहाँ से मिली है। जुते हुए खेत के साक्ष्य, यह क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि जुते हुए खेत के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, तो कालीबंगा से मिले हैं। तथा हल एवं हवन कुंड भी यहीं से मिला है, कालीबंगा से। यह राजस्थान में सरस्वती यानी कि घग्गर नदी के किनारे पर स्थित है। तो दोस्तों एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, याद करते चलेंगे। तथा इसकी खुदाई किसने की? इसकी खुदाई बी के थापर तथा बी बी लाल ने की थी।
चलिए अगले स्थान पर चलते हैं। अब अब है एक धोलावीरा। तो धोलावीरा जो है यह गुजरात में स्थित है। यह सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल है। सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल है धोलावीरा तथा इसे यूनेस्को ने अभी अपनी धरोहर में भी शामिल कर लिया है। चालीसवां जो भारत की हेरिटेज हेरिटेज साइट है वह भी क्या है, धोलावीरा है। तथा इसकी खुदाई किसने की थी? रविंद्र सिंह ने की थी। उसके बाद आता है सुरकोटडा। यह गुजरात में स्थित है। यहाँ से कलश समाधान तथा घोड़े की हड्डी मिली है। तो घोड़े के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? सुरकोटडा से। कलश समाधान मतलब ऐसे आदमी मर जाता था, उसमें उसको रखकर दफना दिया जाता था जमीन में। ठीक है, चलिए उसके बाद है लोथल। लोथल क्या है एक? यह सिंधु सभ्यता का बंदरगाह स्थल है जहाँ से सबसे ज़्यादा व्यापार होता था। तो यह गुजरात में स्थित है, जिससे समुद्र के किनारे से लोग आप विदेशों में व्यापार शुरू करते थे अपना। तो उनका जो मेन जो उद्देश्य था वह भी व्यापार करना ही था। तो यहाँ से गोदीवाड़ा मिला है। यहाँ घर के दरवाज़ों की सड़क, दरवाजे सड़कों की ओर खुलते थे। घर के दरवाजे सड़कों की ओर खुलते थे। बाकी सभी स्थानों पर सिंधु घाटी सभ्यता के दरवाजे जो है घर के पीछे की ओर खुलते थे, पीछे की ओर। लेकिन केवल यहाँ लोथल था जहाँ पर दरवाजे आगे की ओर खुलते थे। तथा यहाँ फारस की मोहर मिली है जो विदेशी व्यापार का संकेत है, यानी कि जो फारस के देश हैं हमारे भारत के पास में, तो यहाँ की मोहरें मिली हैं यहाँ। तो समझ लो हम इससे अंदाज़ा लगाया गया कि यहाँ पर बहुत ही व्यापार होता था। यह व्यापार स्थल एक मोस्ट इम्पोर्टेंट था। फिर यहाँ से युगल समाधान का साक्ष्य मिला है जो सती प्रथा का प्रतीक है, यानी कि किसी का पति मर जाता था तो उसकी पत्नी को भी उसके साथ ताबूत में दफन कर देते थे। तो यहाँ से इसके प्रतीक मिले हैं, यानी कि दो दो कंकाल एक एक कब्रिस्तान से, यानी कि एक एक ताबूत से प्राप्त किए गए हैं। तो यहाँ से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह सती प्रथा का भी प्रतीक हो सकता है कि उस ज़माने में भी सती प्रथा रही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है रंगपुर। रंगपुर यह गुजरात में स्थित है, यह भी, तो यहाँ से धान की भूसी मिली है। तो यह भी पूछ लिया जाएगा धान की भूसी के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं, तो रंगपुर से प्राप्त हुए हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल धोलावीरा है। तो गुजरात प्लस पाकिस्तानी के कुछ उसका हिस्सा गुजरात में है और कुछ पाकिस्तान में है। भारत में सबसे बड़ा स्थल जो है राखीगढ़ी है जो हरियाणा में है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा है तो ये है धोलावीरा। और अगर भारत में पूछ लिया जाए भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल कौन सा है तो राखीगढ़ी है जो हरियाणा में स्थित है। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? मोहनजोदड़ो, हमने भी ऊपर पढ़ा ही था। तो दोस्तों ये हमने सारे स्थान एक एक करके पढ़ लिए हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। आप इनको दोबारा से भी वीडियो देख सकते हैं तो आपको याद हो जाएगा।
इसकी कुछ विशेषताएं हैं सिंधु घाटी सभ्यता की, हम उन्हें जल्दी जल्दी वन लाइनर में देख लेते हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी जो हमने अभी पढ़ा था पीछे। उसके बाद यहाँ की सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, ऐसे बिल्कुल सीधी सड़कें बनी हुई थी क्योंकि ये नगरीय सभ्यता थी। तथा ये पूरा पश्चिम में दिशा में थी, जिससे हवा द्वारा सड़क साफ, हवा द्वारा सड़कें स्वतः ही साफ हो जाती थी, क्योंकि हवा पूरब या पश्चिम से ऐसे चलती है तो हवा से सड़कें खुद ही साफ हो जाती थी। तथा नालियाँ बिल्कुल ढकी हुई थी। देखो कितने अच्छे लोग थे, कितने समझदार थे। अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार क्या था? कृषि। यह क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कि सिंधु सभ्यता में अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार क्या था। इनका व्यापार विदेशों तक होता था। इनका समाज जो है मातृसत्तात्मक था, यानी कि कुछ जगह पितृसत्तात्मक है, पितृ को ज़्यादा, पिता को ज़्यादा वैल्यू दी जाती थी, लेकिन यहाँ पर मातृसत्तात्मक था। तथा इनकी लिपि कैसी थी? इनकी लिपि को आज तक पढ़ा ही नहीं जा सका है, यह अपने वैज्ञानिकों ने किसी से भी पढ़ा ही नहीं गया। तो इसकी लिपि कैसी थी? भाव चित्रात्मक थी। इनकी मोहरों पर सर्वाधिक क्या था? एक सींग वाले जानवर का चित्र मिलता था। तो यह भी इंपॉर्टेंट है, सारे फैक्ट बिल्कुल इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये बिल्कुल पूरी बुक का सार इसमें निचोड़ कर दिया गया है पीडीएफ में। उसके बाद इनके मोहरों पर गाय का चित्र नहीं मिलता है, इनकी जो मोहर है यहाँ पर गाय का चित्र नहीं मिला है। उसके बाद है यहाँ माप तोल के लिए न्यूनतम बाट जो था 16 किलोग्राम का था, यानी कि इससे कम की तुलना होती नहीं थी। जैसे हमारे यहाँ पर ग्राम भी चले जाते हैं, 100 ग्राम ऐसा 50 ग्राम 25 ग्राम, लेकिन वहाँ पर क्या है सिर्फ सोलह सोलह किलो का, इससे कम का न्यूनतम बाट नहीं था। उसके बाद है सिंधु सभ्यता के लोग युद्ध या तलवार से परिचित नहीं थे, क्योंकि वह लोहा धातु के बारे में जानते ही नहीं थे। तो एक यही सभ्यता, यही धातु थी जिसके बारे में वह नहीं जानते थे। उसके बाद सिंधु सभ्यता के विनाश का सबसे बड़ा कारण बाढ़ को माना जाता है। अगर पूछ लिया जाए कि सिंधु सभ्यता बाद में कहाँ गई, तो उसका कारण बाढ़ को माना जाता है। तो दोस्तों इस तरह से हमारी सिंधु घाटी सभ्यता कंप्लीट हुई है। अब हम कुछ विश्व की सभ्यता पढ़ेंगे जो भी इम्पोर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। तो अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को प्लीज़ लाइक करना और शेयर ज़रूर करना। धन्यवाद।